चलो भैया तो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि जनता तैयार है कि नहीं तैयार है, चीजें सही चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं। एकदम बिल्कुल सबके सब तैयार हैं। अगर सबके सब रेडी हैं तो फिर स्टार्ट कर देते हैं आज के सेशन और समझते हैं कि आज के सेशन में क्या है बातें खास और किस हिसाब से। तो पहले थ्योरी पढ़ना चाहोगे कि पहले क्वेश्चंस करना चाहोगे? पहले थ्योरी पढ़ लिया जाए, ठीक है। पहले आते पहले थ्योरी पूरा कंप्लीट पढ़ते कि कौन से अधिवेशन में क्या-क्या मामला हुआ था, क्या-क्या चीजें थी, क्या-क्या चीजें नहीं थी, देन उसके बाद क्वेश्चंस के ऊपर हमला करेंगे, ठीक। समझते रहिएगा कि थ्योरी क्या है, थ्योरी कैसे कैसे चीजें हैं। ओके, चलो भाई स्टार्ट करते हैं। चलो तो देखो सबसे बेसिक से बात करते हैं कि बेसिक से समझना कि क्या है। अगर हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करते हैं तो इसकी स्थापना किसने करी थी, तो एओ ह्यूम ने करी थी। अब सभी के फुल फॉर्म आ रहे हैं तो हो सकता है एओ ह्यूम साहब के भी फुल फॉर्म आ जाए, जिनका नाम पूरा है एलन ऑक्टोवियो ह्यूम। ये जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना करी थी और ये कहां से संबंधित है आपको पता होना चाहिए, स्कॉटलैंड से ये संबंधित है। ये पहले भारतीय राष्ट्रीय संघ की हुई थी, लेकिन भारतीय आपका पूछा जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो कांग्रेस की स्थापना आप बोलते हो सर जी कब हुई थी, सन अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। बोलो बात बिल्कुल क्लियर हो गया, कोई परेशानी कोई दिक्कत इतना नहीं, कोई दिक्कत। तो नेक्स्ट पे आओ जरा समझते हैं। जो पहला अधिवेशन था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वो याद रखिएगा सन अठारह सौ पचासी में ही हुआ था और यह अधिवेशन एक्चुअली में होने वाला था कहां पर, पुणे में होने वाला था, बट कहां पे हुआ, मुंबई में हो गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। अब यहां से दो तीन जो क्वेश्चन है वो क्या-क्या उठते हैं वो चीज समझते हैं। सबसे पहला तो पूछा जाता है जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहला वाला अधिवेशन हुआ था ना, आप सभी देखो कमेंट करते रहना, अपने आप को देखते रहना कि आपको ये चीजें आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, और जब 46 क्वेश्चंस करेंगे तो कुछ बचा नहीं रह जाएगा फिर। तो एकदम ध्यान से समझना और हर चीज एकदम अच्छे से क्लियर करते चलना कि क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या चीजें नहीं है। ओके चलो, तो इसके अध्यक्ष थे जो पहला कौन था, जो पहला वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था जो सन अठारह सौ पचासी में मुंबई में हुआ था, इसके अध्यक्ष कौन थे, तो बोलोगे भाई इसके अध्यक्ष थे वो डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी कि Womesh Chandra Banerjee. The right answer of the question, बिल्कुल सही आंसर होगा। अब दो तीन चीजें और पूछी जाती हैं कि जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी ना तो उस समय वायसराय कौन था, यह भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी तो उस समय जो वायसराय था वो था लॉर्ड डफरिन। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कुल मिला के कितने जो है वहां पे प्रतिनिधि थे, तो कुल मिला के बहत्तर प्रतिनिधि थे। ये भी बात आपको याद होना चाहिए। ये पहले का चल रहा, अभी दूसरा तीसरा सब आएगा, वो भी चीज ध्यान दीजिएगा। अच्छा ठीक है। अच्छा, भारतीय राष्ट्रीय संघ से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कब बना था, ये कौन किसके नाम के कह-, किसके कहने पे बना था, ये क्वेश्चन पेपर में आ चुका है। तो किसके कहने बना था, दादा भाई नौरोजी। अब दादा भाई नौरोजी को और भी चीज कहा जाता है क्या, grand old man of India भी इनको कहा जाता है। और इन्हीं के कहने पर भारतीय राष्ट्रीय संघ जो उसका पहला नाम था उसका नाम चेंज करके कहा गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। क्या कर दिया गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अच्छा नेक्स्ट पे आते हैं।
पहले वाले के साथ बहुत सारी बातें जुड़ी हैं। कैसे एक चीज और क्या उनसे जुड़ी हुई है, ये जुड़ी है कि पहला वाला जो अधिवेशन था जो कि सन अठारह सौ पचासी में बॉम्बे में हुआ था, जिसकी अधिवेशन डब्ल्यू सी बनर्जी ने करी थी, वो पहले मुंबई में होने वाला, अब का पुणे में होने वाला था। लेकिन क्या हुआ था कि वहां पे अकाल आ गया था और इसकी वजह से ये बंबई में शिफ्ट हो गया था। और कहां पे हुआ था, तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में पहला जो है अध्यक्ष आपका जो अधिवेशन हुआ था वो हुआ था। ये भी क्वेश्चन आपके पास पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन ये आता कि इनमें से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में शामिल नहीं हुआ था, जबकि वो बहुत इससे जुड़ा भी था। तो याद रखिएगा सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो साहब थे ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले वाले अधिवेशन में नहीं जुड़े थे, उसमें शामिल नहीं हुए थे। अच्छा क्यों? क्योंकि कलकत्ता में इंडियन एसोसिएशन के दूसरे कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता उस समय कर रहे थे, इसी वजह से उस वाले अधिवेशन में नहीं आ पाए थे। तो क्या पहले अधिवेशन के सारे क्वेश्चन सभी को समझ में आ गए? तो मैं आपको एक चीज दो चार क्वेश्चन पूछूं तो क्या जनता बता पाएगी? सोच लेना कि हाँ सर जी बता पाएंगे कि नहीं बता पाएंगे। ओके चलो पूछ लेते। ये बताओ भाई, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो नाम था वो भारतीय राष्ट्रीय संघ से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसने कहा था रखो, ये जरा जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के समय उस समय वायसराय कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जब स्थापना हुई थी तो वायसराय कौन था? बहुत अच्छा, बोलोगे सर जी डफरिन उस समय वायसराय था। नेक्स्ट पे आते दूसरा अधिवेशन, पहला वाला हुआ अठारह सौ पचासी में और दूसरा वाला उसी के एक साल हुआ था बाद, जो कि अठारह सौ छियासी में, और ये कहां पर हुआ? कलकत्ता में। एक क्वेश्चन आता है सबसे ज्यादा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कौन से वाले शहर में हुआ है? तो याद रखिएगा अगर ये पूछा जाएगा सबसे ज्यादा तो आप बोलोगे सर जी कलकत्ता में सबसे ज्यादा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन हो रखे हैं। दूसरे वाले की अध्यक्षता करी थी दादा भाई नेहरू जी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि अध्यक्षता किसने करी थी? Grand old man of India ने करी थी। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। दूसरा वाले में और भी चीज है कि क्या कुल मिला के पहले में जैसे बहत्तर लोग शामिल थे, दूसरे में कुल मिला के चार सौ चौंतीस लोग हो गए थे। ये भी एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, अच्छा क्वेश्चन है जो पूछा गया था आप सभी से। ठीक, नेक्स्ट पे आ जाओ। डफरिन ने कांग्रेस के सदस्यों को एक पार्टी दी थी जिसका नाम था गॉर्डन पार्टी। ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है जो कि दूसरे अधिवेशन के दौरान हुआ था। और दूसरा वाला अधिवेशन कब हुआ था? तो बोलोगे सर जी अठारह सौ छियासी में हुआ था। मैं बोलूं इसकी अध्यक्षता किसने करा था? तो बोलोगे सर जी दूसरे वाले की अध्यक्षता किसने करा था? नौरोजी साहब ने करा था, दादा भाई नौरोजी साहब। अरे क्लियर है जनता को? नेक्स्ट पे आ जाओ। दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुल मिला के तीन बार अध्यक्ष बने हैं। ये बात भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछी जाती है। अब आते हैं कौन कौन से वाले में बने हुए हैं। एक तो अठारह सौ छियासी अभी हमने कराई जो कि कलकत्ता में हुआ था, देन अठारह सौ तिरानवे में बने थे और देन उसके बाद उन्नीस सौ छह में बने थे। तो कितने का गैप आया जरा देखो। तो भाई यहां पे देखोगे तो कुल मिला के सात सालों का गैप आया है, जबकि तिरानवे और तीन यानी यहां पे कुल मिला के तेरह सालों का गैप आया है पक्का। तो पहले सात साल के बाद अध्यक्ष बने और देन कुल मिला के तेरह सालों के बाद अध्यक्ष बने थे। तो अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और आपको यहां पे पता चल गया, ठीक है, और यहाँ पे 1906 the right answer of the question, बिल्कुल सही। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। अब आते हैं तीसरा अधिवेशन। तो क्या जनता को दूसरे अधिवेशन की बात समझ में आ गई? कोई परेशानी? दूसरा अधिवेशन, चलो ठीक है, कुछ क्वेश्चन मारते हैं। सबसे पहले ये बताओ दूसरा अधिवेशन जो हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे और कहां पर हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप बोलोगे सर जी जो दूसरा अधिवेशन हुआ था ना वो अट्ठारह सौ छियासी में हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी, जो कि तीन बार अध्यक्ष बन चुके हैं, एक तो छह साल बाद और एक तो आपका सात साल बाद और एक तो पता है तेरह साल के बाद। अरे भाई गजब कर दिया आप लोगों ने। डफरिन साहब ने कांग्रेस के सदस्यों को एक पार्टी दी थी, कौन सी वाली पार्टी दी थी? तो कहोगे सर जी गार्डन पार्टी दी थी। सिंपल सा है, बहुत तगड़ा, बहुत बेहतरीन, बहुत शानदार। तो जरा नेक्स्ट पे आते हो, जरा समझते हैं। तीसरा अधिवेशन फिर एक साल बाद हो गया, जो कि कहां पर हुआ था? मद्रास में हुआ था अट्ठारह सौ सतासी में। क्वेश्चन क्या था कि भाई ये बता दो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तब इन्हीं का नाम आता है जो कि थे बदरुद्दीन तैयब जी। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो पहला वाला अध्यक्ष कौन थे? आपके बनर्जी साहब, डब्ल्यू सी। दूसरे वाले नौरोजी, तीसरे वाले तैयब जी। तो बनर्जी, नौरोजी और तैयब जी, क्या बात बिल्कुल समझ में आ गई जी? अरे हाँ या ना? बनर्जी और नौरोजी और तैयब जी, बिल्कुल बात समझ में आ गई। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। कांग्रेसी बनो का जो नारा था ना, ये कब दिया गया था, ये भी क्वेश्चन पेपर में आ रहा है। तो भाई याद रखिएगा कि कांग्रेसी बनो का जो नारा है वो याद रखना आप सभी को कि ये तीसरे वाले अधिवेशन में दिया गया था और किसने दिया था? बदरुद्दीन तैयब जी ने दिया था, जो कि इनका पूरा नाम क्या था? हाँ बिल्कुल नेक्स्ट पे आ जाओ। विषय निर्धारण की समिति की भी नींव रखी गई थी और साथ ही साथ रानाडे जो है इनके द्वारा सोशल कॉन्फ्रेंस का आयोजन भी किया गया था। यह भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है। अच्छा, एक क्वेश्चन आ चुका है ये पेपर में कि आर्म्स एक्ट के खिलाफ जो प्रस्ताव रखा गया था वो पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में रखा गया था? तो तीसरा वाला अधिवेशन था जो कि आपका अठारह सौ सतासी में हुआ था और जो कि मद्रास में हुआ था। और ये पहला ऐसा अधिवेशन था जिसमें तमिल भाषा में भाषण दिया गया था, क्योंकि इसमें कौन मामला संभाल रहे थे? तैयब जी मामला संभाल रहे थे, और तैयब जी के नाम में ही ता आ गया तो बोले तो तमिल तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अरे बोलो हाँ या ना, कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? समझ में आ रहा सभी को? एकदम अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो जरा नेक्स्ट पे आते हैं। चौथा अधिवेशन क्या हो गया? इलाहाबाद में हो गया। देखो यही चार बड़े इंपॉर्टेंट और यहां से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो ये हुआ था अठारह सौ अठासी में और पहला ऐसा था जो यूरोपीय व्यक्ति इसका अध्यक्ष बना था, पहला अंग्रेज ऐसा था जिसको जो इसका अध्यक्ष बना था, पहला इंग्लैंड वाला ऐसा था जो इसका अध्यक्ष बना था, जो कि जॉर्ज यूले साहब थे। और हुआ क्या था कि पहली बार लाला लाजपत राय साहब ने किसी अधिवेशन में शामिल हुए थे, वो था आपका चौथा वाला अधिवेशन, इसमें शामिल हुए थे और इन्होंने यहाँ पे हिंदी में भाषण दिया था। ये भी बात आपको याद रखना है, ठीक। और गवर्नर कॉल्विन ने अधिवेशन के विरोध किया, ये क्वेश्चन नहीं आ सकता, इंपॉर्टेंट नहीं उतना ज्यादा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि सर सैयद अहमद खां और बनारस के राजा थे सितारे हिंद, इन्होंने इसका विरोध किया था, भाई यह अधिवेशन मत करो, जो भी रीजन रहा हो इन्होंने इसका विरोध कर रखा था। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। इस समय ही आपको पता है, ये भी क्वेश्चन पूछा था, यूनाइटेड इंडिया पेट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना जो है वो कौन से कांग्रेस अधिवेशन के दौरान हुई थी, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो कहोगे सर जी चौथे वाले अधिवेशन के दौरान हुई थी।
अब आते हैं चौथे अधिवेशन के बारे में जानने से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट बात करते हैं, सभी को एक बार करते हैं रिवीजन। पहला अधिवेशन कब हुआ था, दूसरा वाला कब हुआ था, तीसरा वाला कब हुआ था और चौथा वाला कब हुआ था, मुझे सिर्फ सन बताते चले जाओ। क्या इसमें कोई किसी बालक बालिका को कोई परेशानी है क्या? अरे हाँ या ना? नहीं। तो पहला वाला कहोगे सर जी पचासी, और देन आपके पास छियासी, देन सतासी और देन अठासी। क्या इसमें कोई परेशानी? नहीं। अगले बात पे आते हैं। पहले वाले की अध्यक्षता किसने करी थी? W C Banerjee, then Naoroji, then Tyabji और देन यूले। क्या कोई परेशानी किसी बालक को? पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? बनर्जी तो बोले तो बॉम्बे। दूसरा वाला कहाँ पे हुआ था? नौरोजी साहब थे, तो नौरोजी साहब बोले तो कलकत्ता। और तीसरा वाला कलकत्ता किसी लिख लो या कोलकाता कर दो। तीसरा वाला तैयब जी थे, कहां पर हुआ था? मद्रास। और चौथा वाला यूले थे, तो कहां पर हुआ था? इलाहाबाद। क्या बोलो इसमें किसी बालक बालिका को कोई परेशानी है? चार अधिवेशन के बारे में अगर किसी ने कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया तो क्या पूरी की पूरी जनता उड़ा डालेगी कि नहीं उड़ा डालेगी? अरे हाँ या ना? पक्का है? कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई, अगला क्वेश्चन। अब किसने क्या कहा था यह भी क्वेश्चन हो गया। तो लॉर्ड डफरिन ने यह कहा था कि कांग्रेस को यह कहा कि यह जनता के उस वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है जिसकी संख्या सबसे कम है। यह लॉर्ड डफरिन ने कहा था जब चौथा अधिवेशन हुआ था तब यह बात कहा था। ओके, नेक्स्ट पे आते हैं। विपिन चंद्रपाल साहब ने कहा कांग्रेस को याचना संस्था कहा कि भैया ये लोगों से याचना करते कि भैया तुम हमारा पार्टी ज्वाइन कर लो, ऐसे ऐसे क्वेश्चन करते हैं। तीन दिन तक ये चला था अध्यक्ष वो पूरा का पूरा सेशन। और अश्विनी कुमार दत्ता ने कहा कि दादा ये तो बड़ा ही ज्यादा तमाशा इन्होंने बना दिया, मतलब कुछ कहा ही नहीं, ये तमाशा वो तमाशा सबके सब बना दिया। तो ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा। अब चार अधिवेशन खत्म हुआ, अब आते हैं पांचवें अधिवेशन जो इंपॉर्टेंट और एक नजर से आपको देखना बहुत जरूरी है क्योंकि यहां से क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। क्या समझिएगा, एक क्वेश्चन आते हैं कि 21 साल में आप मत दे सकते हो, ये कौन से वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में ये चीज को पारित किया गया था? तो याद रखिएगा इसको पारित किया गया था पांचवां अधिवेशन जो कि तुरंत एक साल के बाद हुआ था और इसकी अध्यक्षता करी थी विलियम बेडगर्बन ने। किसमें करी थी? विलियम बेडगर्बन ने करी थी। इन्होंने इसकी बेड बेडगर्बन ने करी थी, ऐसे ही आ सकते हैं, इन्होंने इसकी अध्यक्षता करी थी। पक्का। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। कांग्रेस ने लंदन में अपनी एक संस्था ब्रिटिश इंडिया कमेटी का गठन किया था और इसका जो मुख्य पत्र था वो इंडिया था, ये बात आपको पता हो। संपादक इसे कौन थे? विलियम डिग्बी इसके संपादक थे। तो पांचवा आप सबको समझ में आ गया, कुछ है नहीं पांचवें में, एक साल के तुरंत बाद हुआ था, बंबई में हुआ था। तो पहला भी कहां पर हुआ था? बंबई में हुआ था। और पांचवा भी कहां पर हुआ? बंबई में हुआ था। दोनों बात आपको याद रख लेना, पक्का। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। छठा वाला कहां पर हुआ था? कलकत्ता में हुआ था, जो कि आपका 1890 ईस्वी में हुआ था, सबको पता है। और देखो अब थोड़ा सा गैप अभी आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर थोड़े से कांग्रेस के बीच में गैप आ रहे हैं और कैसे कैसे चीजें वो चीज समझाते हैं। अध्यक्षता कौन किया था? फिरोज शाह मेहता साहब ने इसकी अध्यक्षता करी थी। और पहली महिला स्नातक जो है कादम्बनी गांगुली ने इसमें भाग लिया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में वो पहली महिला कौन थी, स्नातक थी और वो उस समय भाग ली थी। तो कौन सा वाला अधिवेशन था? छठा वाला अधिवेशन था। तो छठा वाला बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है?
बहुत बढ़िया, चलो ठीक है, आते हैं जरा। सातवां अधिवेशन आ जाओ, ये कहां पर हुआ था? नागपुर में हुआ, सन अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। देखो छठा वाला नब्बे में, देन सातवां वाला इक्यानवे में। तो आप देख लो लगातार सात सेशन कंटिन्यू हुए हैं, एकदम ध्यान से देखना रहना, लगातार सात सेशन कंटिन्यू हुए हैं। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? तो अध्यक्ष इसमें कौन थे? आनंद चालू साहब, सातवें में थे तो बड़ा चालू थे। और कांग्रेस का दूसरा नाम यहां पे रखा गया था क्या? राष्ट्रीयता। क्योंकि इसमें लोगों को कहा कि भाई ये लोग तो याचना करने वाले हैं, कहते हैं भैया हमारा कम से कम पार्टी ज्वाइन कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो गुस्सा के सातवें वाले में इसका क्या कहने गया, एक नाम रखा गया राष्ट्रीयता, मतलब कि लगातार जो आप राष्ट्रीयता ये कर सकते हो वो कर सकते हो वगैरह वगैरह। आठवां वाला तुरंत हुआ फिर अठारह सौ बानवे ईस्वी में। देखो लगातार हो रहा अठारह सौ बानवे, अभी तक लगातार चलते चले आए, पक्का। अब आते जरा समझते हैं। ये हुआ था अठारह सौ बानवे में। इसकी अध्यक्षता कौन करता? उमेश चंद्र बनर्जी यानी डब्ल्यू सी बनर्जी। अच्छा, डब्ल्यू सी बनर्जी ने एक और भी तो अध्यक्षता करी, एक और कांग्रेस अधिवेशन की। वो कौन सा वाला कांग्रेस अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने करी थी? एक और था, हाँ जरा जल्दी से बताओ भाई कौन सा वाला था। हाँ तो बोलोगे सर जी इन्होंने तो ये स्टार्ट किया था, सबसे पहला वाला था। तो जो सबसे पहला वाला था वो कहाँ हुआ था? वो बंबई में हुआ था और उसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने करी थी। फिर एक और हुआ जो कि आपका आठवां वाला था, जो कि आपका इलाहाबाद में हुआ था, उसकी अध्यक्षता किसने करी? डब्ल्यू सी बनर्जी ने करी। अच्छा, इलाहाबाद में एक और हो चुका है ऑलरेडी, इससे पहले भी इलाहाबाद में एक और हो चुका है। बताओ भाई कौन सा हो चुका है इलाहाबाद में? एक और, एक और इलाहाबाद में हो चुका है, उसकी कौन करा था? इलाहाबाद में एक और हो चुका, उसका कौन करा था भाई? जरा जल्दी से बताओ कमेंट करके सब के सब बच्चे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इलाहाबाद में एक और हुआ था तो कौन सा वाला होता? बिल्कुल सही, फोर्थ वाला हुआ था, है ना। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट पे आ जाओ। यह होना वाला, देखो जो आपका आठवां अधिवेशन था वो इंग्लैंड में होने वाला था, लेकिन जो इंग्लैंड में हो नहीं पाया इसी वजह से भारत में हुआ। अब आते हैं आपके नौवें अधिवेशन में। तो नौवां अधिवेशन हुआ था लाहौर में, और भैया इसमें कौन था मामला? दादा भाई नौरोजी साहब थे। आप सभी को पता दादा भाई नौरोजी साहब जो है वो कुल मिला के तीन अधिवेशन में भाग ले चुके थे और नवा वाला भी उसमें शामिल है जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने करी थी। अच्छा क्वेश्चन है, सिविल सेवा परीक्षा भारत में करवाने की जो मांग की गई थी वह एक्चुअली में नौवें में करी गई थी और नौवां वाला अठारह सौ तिरानवे में हुआ था। लगातार नौ अधिवेशन आपको देखने को मिल गए, अठारह सौ पचासी से लगातार नौ अधिवेशन देखने को मिल गए। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? तो ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। दसवां अधिवेशन हुआ था अठारह सौ चौरानवे में, जो इसमें अध्यक्ष कौन था? अल्फ्रेड वेब था। एक और हो गया लगातार, पक्का। ग्यारहवां हुआ था अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में, यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, और इसके जो अध्यक्ष थे वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी साहब। एक ऐसा अधिवेशन था जिसमें सुरेंद्र नाथ बनर्जी साहब सिर्फ भाग लिए थे और कुछ नहीं हुआ था, लेकिन एक ऐसा अधिवेशन आया जिसमें उन्होंने अध्यक्षता करी थी और वो था आपका ग्यारहवां अधिवेशन जो कि पूना में हुआ था। अरे पक्का है कि नहीं पक्का भाई जनता को? नेक्स्ट पे आ जाओ। ठीक है, अगला आता है।
बंद करवा दिया था कांग्रेस को, कांग्रेस मंच से बंद करवा दिया था, ऐसा कोई मामला था। बारहवां अधिवेशन, बारहवां जो अधिवेशन था ये इसके इसका जो अध्यक्षता करा था वो क्या था, रहीमतुल्लाह सयानी साहब ने, और ये अठारह सौ छियानवे में हुआ था, जो कि कलकत्ता में हुआ था, है ना। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, ये इंपॉर्टेंट था। और अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम जो है वो पहली बार गाया गया था कौन से वाले अधिवेशन में, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाता है। तो भारत का जो राष्ट्रीय गीत है जो कि वंदे मातरम है वो याद रखिएगा बारहवां अधिवेशन जो कि अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था, और ये कहां पर हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। तो अठारह सौ छियानवे में पहली बार गाया गया था जो कि कलकत्ता में हुआ था, और इसकी जो अध्यक्षता थी वो किसने करी थी, रहीमतुल्लाह सयानी साहब ने करी थी। ये क्वेश्चन पेपर में बहुत पूछा जाता है। अच्छा, हुआ क्या कि अगर हमने क्या पढ़ा अभी, बारहवां पढ़ा, बारहवां के बाद अब आ जाओ सत्रहवां अधिवेशन जो कि आपका 1901 में हुआ था, सत्रहवां अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, और इसके अध्यक्ष कौन थे, वाचा साहब थे। और हुआ क्या था कि गांधी जी ऐसे पहले व्यक्ति थे जो कि इस अधिवेशन में आए थे, मतलब पहली बार गांधी जी अध्यक्षता नहीं हुई, गांधी जी सिर्फ इसमें आए थे। तो अगर ये पूछेगा गांधी जी कौन से वाले में आए थे, तो बोलोगे सर जी 1901 वाले में गांधी जी शामिल हुए थे। अध्यक्षता तो उन्होंने सिर्फ एक में कर रखी थी, लेकिन 1901 वाले में शामिल हो गए थे, इस बात को याद रखिएगा। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? ठीक है, आ जाओ अगले पे। बीसवां अधिवेशन हो गया बंबई में जो कि 1904 में हुआ था, हेनरी कॉटन साहब इसके अध्यक्ष थे। अच्छा क्वेश्चन है, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें मोहम्मद अली जिन्ना ने भाग लिया था। तो मतलब 1901 में गांधी जी ने भाग लिया, पक्का हो गया, और 1904 में मोहम्मद अली जिन्ना ने भाग लिया। क्या ये भी बात सभी को क्लियर हो गया? और गांधी जी ने जहां पे भाग लिया था वो सभी को याद रखना कलकत्ता वाला अधिवेशन था, और जो आपका जिन्ना ने भाग लिया था वो बंबई वाला था। बात क्लियर हो रही कि नहीं हो रही है? तो ये कलकत्ता वाला और ये आपका बॉम्बे वाला, क्या दोनों के दोनों बात बिल्कुल क्लियर है? कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, है ना? अभी सारे के सारे क्वेश्चन कर पाएंगे, सबको याद रखें। अभी जब आपको याद नहीं करना है, मैं आपको इसकी पीडीएफ टेलीग्राम में दे दूंगा रात में, और आप उसको पढ़ डालिएगा पूरा कंप्लीट, और then उसके बाद पढ़ने के बाद आपको अभी मैं यहाँ पे क्वेश्चन कराऊंगा, आपको वो भी चीज हो पाएगा। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। देन आता है इक्कीसवां वाला सेशन जो कि बनारस में हुआ था सन 1905 में। अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले साहब। और स्वदेशी जो है आंदोलन को समर्थन देने की बात जो है वो इसी में हुई थी, और बंगाल विभाजन के विरोध में इन्होंने चलाया था, क्योंकि बंगाल विभाजन 1905 में ही हुआ था और हो चुका था। इसके विरोध में एक वो उन्होंने स्वदेशी आंदोलन की बात कही थी कि भाई स्वदेशी आंदोलन को समर्थन दो, जो कि यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अरे नेक्स्ट पे आ जाओ जरा, देखते हैं क्या कहता है भाई। विपक्ष के नेता की उपाधि भी गोखले साहब को मिली थी, ये बात भी आपको याद रखना, जो आपका हुआ था यहाँ पे इक्कीसवां वाला सेशन जो कि बनारस में हुआ था। दिन आता बाईसवां सेशन जो कि कलकत्ता में हुआ था सन 1906 ईस्वी में बाईसवां सेशन हुआ था। अध्यक्ष कौन थे इसमें? फिर से नेहरू जी साहब अध्यक्ष हो गए थे। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? तो नेहरू जी साहब कलकत्ता वाले में अध्यक्ष हो गए थे। एक अच्छा सा क्वेश्चन आप सभी के सामने। और जिन्ना जो थे इस अधिवेशन में दादा भाई नेहरू जी के रूप में शामिल हुए थे, मतलब दादा भाई नेहरू जी जो है अध्यक्ष उस समय हो गए थे, तो जिन्ना जो है उसमें कह सकते हैं कि ऐसे सदस्य वहां पे शामिल हो गए थे। नेक्स्ट पे आ जाओ।
पहली बार स्वराज का जो प्रयोग था वो भी आपको पता है सन 1906 में ही इश्यू किया गया था और उसमें किसने किया था? नेहरू जी साहब ने किया था, क्योंकि उसमें नेहरू जी साहब क्या थे? अध्यक्ष थे। और ये कहां पर हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। ये भी चीज आपको याद रखना है। तो दोनों चीज आपको याद रखना है कि पहली बार जो स्वराज की मांग हुई थी सन 1906 में ही हुई थी। तेईसवां अधिवेशन, अरे बड़ा इंपॉर्टेंट है ये तो। कब हुआ था? सन 1907 में हुआ था। कहां पर हुआ था? सूरत में हुआ था। क्या मामला गड़बड़ाया था? याद रखिएगा, इसके अध्यक्ष थे रास बिहारी बोस, जो क्वेश्चन में आ सकता है। कांग्रेस के नरम और गरम दल में टूट गए थे और आपको पता है कि ये टूटने के बाद जो आपका 26वां अधिवेशन था वो भी कलकत्ता में हुआ था और उसमें नारायण धर थे और जो राष्ट्रगान था वो रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसी में पूरा कंप्लीट किया था अपना। वो था 26वां अधिवेशन जो कि कलकत्ता में 1911 में हुआ था। 26वां कलकत्ता 1911 में। अभी सिर्फ पढ़ते चलो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं, आराम से समझना। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पहली बार जो था वो जनगण मन कौन से वाले अधिवेशन में कहा गया था, ये क्वेश्चन आप सभी को बताओ भाई। पहली बार जो आपसे पूछा गया था कि जनगण मन था वो कौन से अधिवेशन में गाया गया था, ये क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाएगा तो क्या बोलोगे भाई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। पहली बात जरा जल्दी से बताओ भाई, पहली बार तो बोलोगे सर जी जो पहली बार हुआ था वो एक्चुअली में 1911 का अधिवेशन हुआ था। अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया 1911 का जो अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता किसने करी थी, तो बोलोगे सर जी विशन नारायण धर साहब ने उसकी अध्यक्षता करी थी। अरे पक्का है कि नहीं पक्का? ये पूछा जाएगा कहां पर हुआ था, तो बोलोगे सर जी कलकत्ता में हुआ था, जहां पे आपका जो जनगण मन है वो गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। सत्ताईसवां बांकीपुर में हुआ था, अध्यक्षता ये था, और ह्यूम को कांग्रेस का पिता इसी वाले में कहा गया था क्योंकि उन्होंने कांग्रेस की स्थापना कर रखी थी, तो इसी वजह से उन्हें कांग्रेस का पिता कह दिया गया। सिंपल सिंपल सा। अब ये इंपॉर्टेंट है, इकतीसवां वाला अधिवेशन हुआ था लखनऊ में जो कि 1916 में हुआ था। इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसमें नरम और गरम दल जो है वो एक हो चुके थे और इसके बीच में तिलक और एनी बेसेंट साहब भी आ चुकी थी, जो कि तिलक और एनी बेसेंट के बारे में भी क्वेश्चन बहुत सारे आपसे पूछा जाता है। तो भाई अलग हुए थे 1907 में और इस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? रास बिहारी घोष साहब थे। मिले कब थे? 1916 में। और इस समय अध्यक्ष कौन था? अंबिका चरण मजूमदार इस समय क्या थे? अध्यक्ष थे। तो क्या 31 संविधान संशोधन तक जनता को बात बिल्कुल क्लियर समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अरे पक्का है कि नहीं पक्का है? ठीक है, नेक्स्ट पे आओ। ठीक है, पक्का लखनऊ समझौता हो गया है ना, सिंपल। और ये भी क्वेश्चन पूछा गया था ना, कांग्रेस लीग पैक्ट मुस्लिम वाला जो हुआ था मामला, मुस्लिम लीग को पृथक निर्वाचन के लिए मांग को स्वीकार किया गया, ये भी 1916 में हुआ था, जो कि कहां पर हुआ था? एलकोए में हुआ था, है ना। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। मदन मोहन मालवीय ने इसका विरोध किया था और जो कांग्रेस ने माले मिंटो सुधार को अपनी स्वीकृति दी थी, ऐसा भी मामला था। छोड़ो ये सब चीजें। हाँ ये बताओ, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूंगा, कौन से वाले अधिवेशन में कही गई थी ये बताओ भाई। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूंगा, ये बात कौन से अधिवेशन में कही गई थी ये बताओ भाई। अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिर्फ जल्दी से बताना। तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूंगा, यह कहा गया था 1916 में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, जो कि लखनऊ में हुआ था। पक्का है? अरे हाँ या ना? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई।
पहली विदेशी महिला जो अध्यक्ष बनी थी, या फिर सिर्फ ये पूछा जाए कि पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, भारतीय नहीं, सिर्फ पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो याद रखिएगा ज्योति एनी बेसेंट बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और ये कब हुआ था? 1917 में हुआ था, जो कि कलकत्ता में हुआ था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला के रूप में अध्यक्षता संभालने वाला जो हुआ था कौन सा वाला हुआ था, तो 1917 वाला हुआ था, जो कि कलकत्ता में हुआ था। और तिरंगा झंडा जो है वो कांग्रेस ने भी अपनाया था सन 1917 में ही, और ये कहां पे हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। अच्छा, आप देखोगे जो मैक्सिमम चीजें हुई थी वो कलकत्ता में हुई थी, जो बड़ी बड़ी चीजें हुई थी। जब मैं आपको इसकी फाइल दूंगा तो आपको इजी तरीके से सब समझ में आ जाएगा, ठीक। देन आता है तैंतीसवां अधिवेशन, जो कि 1918 में हुआ था, दिल्ली में हुआ था, और इसकी अध्यक्षता करी थी मदन मोहन मालवीय जी ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 1918 जो दिल्ली में हुआ था, अध्यक्षता किसने करी थी? मालवीय जी ने करी थी, और हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाएगा इस पे जोर दिया गया था। एक बार कांग्रेस का विभाजन जो था वो 1907 में ऑलरेडी हो चुका था, बट अब इस बार कांग्रेस का दूसरा विभाजन हुआ था, इस बात को भी याद रखना होगा, ठीक। पक्का सभी को। नेक्स्ट पे आते हैं, जरा देखते हैं अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने क्या कहता है, ठीक। एक किताब भी लिखी गई थी मांडले जेल में, और गीता रहस्य नाम की किताब थी, जो भी आपको ये याद रखना है, ये भी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कब स्टार्ट किया आपका, अच्छा ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। पहला जो विशेष अधिवेशन था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो 1918 में हुआ था, यह भी बात आपको याद रखना है। तो ये कहां पर हुआ था? बंबई में हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विशेष अधिवेशन, जो कि उसकी अध्यक्षता करी थी सैयद हसन इमाम साहब ने इसकी अध्यक्षता कर रखी थी, और ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है भी। चौंतीसवां आते हैं, मोतीलाल नेहरू जी के टाइम वाला मामला चल रहा है, और ये हुआ था सन 1919 में, और इस समय तो बहुत सारे कांड हो चुके थे, जैसा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड हो चुका था, यहां भी क्वेश्चन आप सभी से आ चुका है। तो जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसके बारे में भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई, ठीक हो गया। खिलाफत आंदोलन को समर्थन देने का जो निर्णय किया गया था वो भी 1919 में किया गया था, जो कि अमृतसर में हुआ था। अब सोचो उधर भाई जलियांवाला बाग भी तो अमृतसर में है, पंजाब में है, उधर क्या हो रहा था, है ना। चलो तो भाई उधर अमृतसर क्या हो रहा था, वहां पर जलियांवाला बाग हत्याकांड, और इधर अमृतसर में क्या होता, कांग्रेस का अधिवेशन हो रहा था। दो दोनों चीज याद रखिएगा, दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट पे नागपुर हुआ था पैंतीसवां संविधान संशोधन, सॉरी पैंतीसवां अधिवेशन हुआ था 1920 में, जो कि वीर राघवाचारी ने किया था। अब 1920 कुछ इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है जरा समझिएगा कि असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव रखा गया था पहली बार कौन से संविधान संशोधन में रखा गया, सॉरी कौन से कांग्रेस के अधिवेशन में रखा गया, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया था। क्या जो असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा गया था, तो याद रखिएगा ये 1920 वाले में रखा गया, जो कि याद रखिएगा नागपुर में हुआ था। अच्छा क्वेश्चन है, ये बात याद रखिएगा। और इसका जो मामला संभाल रहे थे वो वीर राघवा वीर राघवाचारी संभाल रहे थे, और चित्तरंजन दास ने पहली बार जो है असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा था। नेक्स्ट पे आते हैं, कांग्रेस ने अपने रियायतों के लिए अपनी नीति घोषित की थी 1920 वाले में, ये भी याद रखिएगा। फिर कलकत्ता के विशेष विशेष अधिवेशन हुआ था। जैसे 1920 में तो नॉर्मली हो ही गया, लेकिन फिर एक विशेष अधिवेशन हुआ और जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे लाला लाजपत राय, जो कि 1920 में हुआ था। तो ये क्वेश्चन भी पूछी जाती है आपसे कि लाला लाजपत राय ने कौन से वाले की अध्यक्षता करी थी, तो 1920 वाले की अध्यक्षता करी थी, ये बात को याद रखना है। और गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव भी रखा था, बट इस प्रस्ताव को चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, एनी बेसेंट और मोहम्मद अली जिन्ना ने विरोध कर रखा था इसका, ये बात को याद रखिएगा, है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। छत्तीसवां अहमदाबाद में हुआ, अध्यक्षता चितरंजन दास थे लेकिन जेल में थे, इसकी वजह से हकीम अजमल खान ने इस चीज को संभाला, कोई दिक्कत नहीं है। भाषण सरोजिनी नायडू ने उस समय पढ़ा था, जो भी उनका भाषण था, ये बात याद रखना। सैंतीसवां बाईस का लेना, स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में, ये इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन पेपर में आ सकता है, ये भी बात याद रखिएगा, ठीक, सब के सब बच्चे। चलो भाई 1923 में होने वाले चुनाव में भागीदारी की बात की गई, जिसे कांग्रेस ने खारिज कर दिया, ठीक है, छोड़ो ये सब चीज, छोड़ो ये सब चीज, छोड़ो मौलाना वाला छोड़ो। अब आते हैं ये वाला इंपॉर्टेंट है क्या, अब यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। एक तो क्वेश्चन ये आता है कि सबसे कम एज के जो अध्यक्ष बने थे उनका क्या नाम था, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे कम एज के जो अध्यक्ष बने थे उनका नाम था अबुल कलाम आजाद साहब। क्या था नाम उनका? अबुल कलाम आजाद, जो कि सबसे कम एज में अध्यक्ष बने थे। इस बात का याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है। अधिवेशन आपसे पूछा गया बेलगाम वाला हुआ था 1924 ईस्वी में, और ये बेलगाम वाला अधिवेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है जो 1924 में हुआ था क्योंकि इसी में गांधी जी थे, क्या अध्यक्ष थे। और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग इसमें क्या हो गया था, अलग अलग हो गए थे। तो दोनों चीजें आपको याद रखनी है कि कांग्रेस और मुस्लिम दल अलग कब हुए थे, तो 1920 में हुए थे। 20 वाला कहां पे, सॉरी 1900 आपके 24 में हुए थे। 24 वाला कहां पे होता, बेलगाम में हुआ था। अध्यक्षता किसने किया था, महात्मा गांधी जी ने किया था। और साथ ही साथ गांधी और दास पैक्ट की जो स्वीकृति थी वो भी आपको 1924 वाले में मिली थी। अरे पक्का है कि नहीं पक्का है, चलो आते जरा देखते भाई। सरोजिनी नायडू जो थी वो पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी, सभी को पता होगा, जो कि चालीसवां वाला अधिवेशन था जो कि कानपुर में हुआ था 1925 में। तो सरोजिनी नायडू 1925 में थी जो कानपुर में हुआ था और चालीसवां अधिवेशन था, ये बात रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो अगर सरोजिनी नायडू जी के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई कौन से वाले में थी, तो आप बोलोगे सर जी ये तो 1925 वाले में थी। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो पूछा जाएगा। स्वराज जो है पूर्ण स्वराज की मांग करी गई थी बट पारित नहीं हुआ था, और पहली बार लखनऊ अधिवेशन 1916 में हिस्सा लिया था सरोजिनी नायडू जी ने। ये तो भाई ये तो अध्यक्ष थी 1925 वाले में, समझना मेरी बात को, जो कि आपका कहां पे हुआ था, कानपुर में हुआ था, लेकिन पहली बार एज ए पार्ट इन्होंने भाग लिया था कौन से वाले में, तो ये इन्होंने लखनऊ वाले में लिया था दो हज़ार सोलह, जो 1916 में हुआ था उसमें। ठीक, अगले पे आते देखते अगला क्या होगा।
कांग्रेस के नेताओं को खादी पहनना अनिवार्य करा गया था गुवाहाटी वाले में, जो कि 1926 में हुआ था, जो कि श्रीनिवास अयंगर इस समय क्या थे, उसके अध्यक्ष थे। ये भी अच्छा क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट पे आते जरा समझते हैं। फिर आपके पास बयालीसवां आ गया, जो कि उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था, साइमन कमीशन का विरोध हुआ था, आपको पता बयालीसवां संविधान संशोधन था उस समय। और ये सब क्वेश्चन थे, मोतीलाल नेहरू ने संभाला, ये नेहरू रिपोर्ट है, ये सब चीजें आई। चलो ठीक है, इतनी चीजें आपके पास अभी बहुत सारी चीजें हैं, बट इसकी फाइल आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी, तो इसकी कंप्लीट फाइल आपको टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर लेके मैं आपको दे दूंगा, फ्री में होगी फाइल, कोई पैसा नहीं लगने वाला, वो आपको देख लेना है। अभी हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे 46 जो है एमसीक्यूज करेंगे, जो कि एकदम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से रिलेटेड है। अगर आपने उसे पढ़ लिया तो फिर कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात की गारंटी है। और बहुत ज़बरदस्त एमसीक्यूज है, बहुत सारी चीज़ें आपको वहां से देखने समझने सुनने को मिलेगी। पक्का है तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि कौन-कौन से एमसीक्यूज हम यहाँ पे देखने वाले हैं और कैसे कैसे हम यहाँ पे देखेंगे भाई। चले भाई, पक्का है, ठीक है, आ जाओ, रेडी एवरीवन। चलो तो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज और देखते हैं कि क्या-क्या एमसीक्यूज हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं एमसीक्यूज वाले, वो सब समझते हैं, ध्यान से करेंगे। और भाई टेक्स्ट बुक के एसटी आपको MD Classes नीचे मैंने लिंक दे दिया, जाके जरूर डाउनलोड करना और अपने आप को टेस्ट डालो, पक्का, ठीक है। चलो भाई सबसे पहले आते हैं क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं क्वेश्चन में क्या-क्या दे रखा है। सबसे पहला जो क्वेश्चन आप सभी के लिए आता है वो बहुत ही सिंपल सा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना थी ये कब करी गई थी। और आपके पास यहाँ पे 4 से 5 ऑप्शन जो है वो एकदम दिखाई दे रहे हैं। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना थी वो कब करी गई थी, ये क्वेश्चन पूछा गया तो हर बच्चे को पता भाई सन अठारह सौ पचासी में करा गया था। एकदम आसान सा क्वेश्चन है, कौन सा बच्चा नहीं कर पाएगा। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना सन अठारह सौ पचासी में करी तो गई थी, लेकिन एक चीज ये बता दो कि इसकी स्थापना करी किसने थी अठारह सौ पचासी में, तो कहोगे सर जी ए ओ ह्यूम ने करी थी और उसका फुल फॉर्म भी मैंने आपको करा दिया, मतलब आपको उसमें भी अब कोई दिक्कत नहीं आने वाला। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते जरा देखते हैं। पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस अधिवेशन का, ये भी क्वेश्चन पेपर का आ चुका भाई, सारे के सारे क्वेश्चन के आ चुके हैं, जरा देखिएगा ध्यान से क्या होगा। पहला जो मुस्लिम अध्यक्ष था वो क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया कि कौन थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे। अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, जरा बताइएगा। तो कौन थे? बदरुद्दीन तैयब साहब थे। अच्छा मुझे कोई बता पाएगा बदरुद्दीन तैयब साहब कौन से वाले उसके अधिवेशन में थे, ये जरा जल्दी से बता दीजिए। बदरुद्दीन तैयब साहब कौन से वाले अधिवेशन में थे, जरा जल्दी से बताओ भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत तगड़ा। तो कौन से वाले में थे? सिंपल समझ में आ गया कि ये थे भैया आप सभी के लिए कौन से वाले में, हाँ थर्ड में। नेक्स्ट आ जाओ। कांग्रेस अधिवेशन के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? अंग्रेज वाले सबसे पहले कौन थे ये जल्दी बताओ भाई। कांग्रेस अधिवेशन जो था उसके पहले अंग्रेज वाले अध्यक्ष कौन थे? बहुत अच्छा, तो जॉर्ज यूले साहब थे जो कि चौथे वाले में थे, है ना। लगातार कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था, पचासी, छियासी, सतासी, अठासी, इस तरीके से चल रहा था, तो अठासी वाले में थे। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में वंदे मातरम गाया गया था सबसे पहली बार? यह भी हमने अभी कवर किया। कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा इस बात का देखना, अगर आपने वो पूरी थ्योरी पढ़ लिया तो उसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, जाके जुड़ जाएगा, रात में पीडीएफ मिल जाएगा। तो कौन से अधिवेशन में पहली बार गाया गया था? सन अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। अच्छा मुझे कौन सा बच्चा बता पाएगा अठारह सौ छियानवे वाला हुआ कहां पे था और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? दोनों चीजें चाहिए भाई।
अट्ठारह सौ छियानवे पहली बात तो बताओ हुआ कहां पे था और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? पहली बार जो था वो वंदे मातरम गाया गया था, इस बात को याद रखिएगा। हाँ बिल्कुल सही, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है, बहुत ही तगड़ा क्वेश्चन है। तो ये कोलकाता में हुआ था और इंपॉर्टेंट क्यों है ये बात तो सभी को पता ही है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलो भैया अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जरा देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई। एक क्वेश्चन आता है, पहली बार जो स्वराज शब्द था ना, इसका यूज कब किया गया था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। पहली बार जो स्वराज शब्द था इसका यूज कब किया गया था, ये क्वेश्चन जरा जल्दी से बताओ भाई। बहुत बढ़िया, तो याद रखिएगा सन 1906 में किया गया था और इस समय में अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नेहरू जी साहब थे। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन था, बहुत तगड़ा क्वेश्चन था। और अपन लोग आज ही नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते, जरा देखते क्या कहता भाई। नरम और गरम दल अलग हो गए थे भाई, कौन से वाले संविधान संशोधन में नरम और गरम, कौन से वाले कांग्रेस के अधिवेशन में नरम और गरम दल अलग हो गए थे? बहुत बढ़िया, तो कौन से वाले में अलग हो गए थे याद रखना सभी को, ये अलग होता सन 1907 और कहां पे हुआ था? सूरत में हुआ था, ये भी बात याद रख लीजिएगा। अब ये पूछा था कि कांग्रेस के संविधान का निर्माण हुआ था कौन से वाले अधिवेशन में, कांग्रेस का जो संविधान बना था उसका निर्माण हुआ था कौन से वाले अधिवेशन में, जरा जल्दी से बता दो भैया, बहुत आसान से क्वेश्चन है। तो ये हुआ था सन 1908 ईस्वी में, यानी ऑप्शन नंबर 1908 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। पहली बार जनगण मन गाया गया था कौन से वाले कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार जनगण मन गाया गया? अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ सात, अठारह सौ पचासी। तो पहली बार जो जनगण मन गाया गया था वो गाया गया था 1911 ईस्वी में। हमने इस चीज को ऑलरेडी कर रखा है ना, जनगण मन वाला जो मामला था पहली बार 1911 में। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। नरम और गरम दल फिर से हो गए एक, कौन से वाले संविधान अब आपके अधिवेशन में हुआ था? नरम और गरम दल बिल्कुल हो गए थे, फिर से एक कौन से वाले में हुआ था? बहुत बढ़िया, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो कौन से वाले में? 1916 में। और ये कहां पर हो रखा था? तो सबको याद रखना भैया, ये कहां पे हो रखा था? लखनऊ में हो रखा था। मामला कौन संभाल रहा था? तो अंबिका चरण मजूमदार साहब इस समय मामला संभाल रहे थे। पहली महिला अध्यक्ष कौन है, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। आसान सा क्वेश्चन है, इजी सा क्वेश्चन है, जल्दी से बता दो भाई। तो याद रखिएगा जो पहली महिला अध्यक्ष थी वो आप सभी को याद रखना है, वो थी एनी बेसेंट साहब। एनी बेसेंट बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला जो भैया, अगर ये पूछा जाएगा कि भाई आ, गया वाला जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था जो कि 1922 में हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? बहुत बढ़िया, गया वाला हुआ था। पहली भारतीय पूछा जाएगा तब सरोजिनी नायडू बोलोगे भाई, ये बात याद रखना, गलत मत कर देना। सिर्फ पहला पूछा जाएगा तब तो एनी बेसेंट होंगी, लेकिन पहला भारतीय पूछा जाएगा तब जाके सरोजिनी नायडू कहोगे। तो जो गया वाला कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? चित्तरंजन दास ने करी थी। और इसीलिए इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि हाँ ये क्वेश्चन आपके पूछा भी गया था। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते जरा देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या होगा भाई, जरा देखते हैं भाई। तो अगला क्वेश्चन कहता है सबसे युवा अध्यक्ष कौन थे, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। सबसे युवा अध्यक्ष क्या होगा भाई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है। तो सबसे युवा अध्यक्ष थे Maulana Abul Kalam Azad, is the right answer of the question बोले तो ऑप्शन नंबर सी। क्या जनता को सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं? तो एक बार क्लैपिंग कर दीजिए, क्योंकि ऑलरेडी 2000 से ऊपर बच्चा हो चुका है। जैसे ही 3000 बच्चे पे पहुंचेंगे एक बार और क्लैपिंग करेंगे, लेकिन सभी के सभी जल्दी से भाई क्लैपिंग कर दो पक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, देखते हैं।
कहता है सबसे ये बताओ पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की? पहली भारतीय महिला अध्यक्ष। हमने कुछ छोड़ा नहीं है, छियालीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो पूछे ही पूछे जाने, चाहे कुछ भी कर लो, इससे बाहर एक क्वेश्चन नहीं आना। तो पहले भारतीय महिला अध्यक्ष थी वो थी आपके सरोजिनी नायडू, तो सरोजिनी नायडू यहाँ पर बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। जो 1926 वाला हुआ था ना कांग्रेस का अधिवेशन, ये पूछा गया था कहां पर हुआ था। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा सोच समझ के बताना। 1926 वाला जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था ना, ये कहां पर हुआ था? जो 26 वाला एक्चुअली में हुआ था गुवाहाटी में, और इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट भी है। क्या कि जो 26 वाला हुआ था कांग्रेस वाला अधिवेशन वो गुवाहाटी में हुआ था, तो Guwahati is the right answer of the question, बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल सही और बिल्कुल जबरदस्त। अरे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ती है जनता, देखते हैं क्या कहता है। यार पूर्ण स्वराज की मांग करी गई थी ना कांग्रेस के अधिवेशन में, तो कौन से वाले कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग करी गई थी, जरा जल्दी से बता दो भाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है, आज बहुत तगड़ा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, तो इसका सही आंसर होगा ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। और आपको पता है पूर्ण स्वराज की मांग उन्नीस सौ उनतीस में करी गई थी ना, और मौलिक अधिकार की मांग कब करी गई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? एकदम आसान था याद करना, एकदम गलत नहीं होगा भाई। देखो याद कैसे करोगे, उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज, दो साल और आ जाओ यानी इकतीस में मौलिक अधिकार। क्या भूलोगे अब क्या? नहीं ना। उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज और 1931 में मौलिक अधिकार, दोनों का दोनों आपको आराम से याद हो जाएगा बिना किसी परेशानी, बिना किसी प्रॉब्लम। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते जरा देखते भाई। तो ये कहता आजादी के समय 1946 मेरठ के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? जब 1946 आजादी का टाइम भारत का आ चुका था तो मेरठ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, लेकिन इस अधिवेशन की अध्यक्षता थी वो किसने संभाला था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। तो भाई क्या बोलोगे, जेबी कृपलानी साहब ने संभाल रखा था, तो JB Kripalani the right answer of the question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अरे आसान लगा कि नहीं लगा? क्या सभी को सारे क्वेश्चन याद हो रहे हैं कि नहीं याद हो रहे हैं? खाली आप जाके गूगल से, आप खाली आप जाके जो है सीट से ये क्वेश्चन समझ पढ़ ही लोगे तो भी सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगा, इस बात की गारंटी लिख लेना। अगर सिर्फ आपने इन क्वेश्चन को पढ़ा है सिर्फ तभी, और थ्योरी मिल जाएगा तो फिर कहना ही नहीं है कि किस दुनिया में चले जाओगे। उन्नीस सौ अड़तालीस का जब जयपुर में, जब भारत आजाद हो चुका, अब जयपुर में हुआ कांग्रेस का अधिवेशन, वो कौन संभाल रहा था भाई? ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहां से भी आपको तीन चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो पेपर में पूछा जाएगा। तो जब भारत आजाद हुआ 1948 में, तो जयपुर में अधिवेशन हुआ था, जो संभाला था पट्टाभी सीतारमैया ने। किसने संभाला था? पट्टाभी सीतारमैया। अब देखिएगा इनके ऊपर कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो पहले एक बार पढ़ लो और रिवीजन मारो। क्या क्या रिवीजन मारना भाई? सबसे पहले तो ये कि जयपुर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1948 में भारत आजाद होने के बाद। अगला क्वेश्चन आता भाई, बीच में सैंतालीस भी तो पढ़ा था, हाँ बिल्कुल पढ़ा था, तो 46 वाला गया वाला याद कर लिया, 47 वाला याद करेंगे, 48 का याद है, तो 47 का एक्चुअली में स्पेशल अधिवेशन, स्पेशल अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसने करी थी, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, जो कि स्पेशल वाला हुआ था वो सैंतालीसवां वाला। तो जो सैंतालीसवां स्पेशल अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता करी थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और आपको पता है कि भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो लगातार दो बार तक कंप्लीट बने हैं, पूरा अपना पांच पांच साल का जो टाइम हो उन्होंने कवर भी किया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरी बड़ी बात याद रखना कि सैंतालीस में भारत आजाद भी हुआ था और सैंतालीस में यही क्या बने थे, उसके अध्यक्ष भी बने थे, जो कि एक स्पेशल अधिवेशन भी था। नेक्स्ट पे आते गाइज, ऐसा कौन है जो उसके अध्यक्ष जो है वो गांधी जी थे? ऐसा कौन सा वाला अधिवेशन है जो हुआ कहाँ था और किस सन में हुआ था? मनोज मुझे दोनों चीज बताना भाई। जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने करी थी, कहाँ हुआ था और किस सन में हुआ था, दोनों चीज जरा जल्दी से बता दो भाई, क्या हो पाएगा सही आंसर? हाँ तो याद देखिए ये बेलगाम वाला था। अरे कौन से वाले सन में हुआ था जरा ये कमेंट करो भाई, भन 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 सभी के कमेंट आ जाए। 1924 में, बहुत तगड़ा। तो इसकी अध्यक्षता गांधी जी ने कर रखी थी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आप लोग नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, देखते क्या कहता है भाई। पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी यार? सभी को पता है यार, पहला वाला तो अठारह में हो रखा था जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी, ए ह्यूम साहब ने करी थी। और पहले वाले की जो अध्यक्षता थी वो करा था डब्ल्यू सी बनर्जी साहब, यानी W C Banerjee the right answer of the question. क्या सब बालक बालिकाओं को समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अरे हाँ या ना, तो नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। यार लाहौर में अधिवेशन हुआ था एक कांग्रेस का, जो हुआ था 1909 ईस्वी में, कांग्रेस में लाहौर का अधिवेशन हुआ था। तो लाहौर के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी, ये क्वेश्चन पूछा गया। बहुत अच्छा, तो लाहौर का जो अधिवेशन था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, इसकी अध्यक्षता करी थी doctor Madan Mohan Malviya the right answer of the question. ये मैंने ऑलरेडी आपको अलग से भी करा रखा है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, बहुत तगड़ा भी है, बहुत बेहतरीन भी है। अच्छा ये बताओ कि आप में से हर बच्चे ने ग्रुप डी का फॉर्म भर रखा है क्या? आप में से हर बच्चे ने ग्रुप डी का फॉर्म भर रखा है? जरा हाँ या ना में सिर्फ यही बता दो, क्या आप में से हर बच्चे ने ग्रुप डी का फॉर्म भर रखा है? अच्छा ठीक है, भर रखा, मैक्सिमम बच्चों ने भर रखा कि हाँ सर जी भर रखा। अच्छा ये बताओ, आप में से कितने बच्चों ने सीएचएसएल का फॉर्म भरा है? सीएचएसएल, जो बच्चा सीएचएसएल भरा वो सीएचएसएल जरा बोल दीजिए एक बार तो। ठीक है, सीएचएसएल जिन बच्चों ने भरा वो जरा सबके सब सीएचएसएल एक बार बोलिए कि जिन बच्चों ने सीएचएसएल भर रखा है, सिर्फ सीएचएसएल कमेंट कर दीजिए जिन बच्चों ने भी भर रखा है, ताकि मुझे ये पता चल पाए कि हाँ सीएचएसएल वाली जनसंख्या कितनी है। भरा है, भरा है, सीएचएसएल भरा हुआ है, सीएचएसएल भरा हुआ है, सीएचएसएल सभी ने भर रखा है, ठीक है, सीएचएसएल भर रखा है। तो क्या चाहती है जनता कि एक सीएचएसएल का कोर्स ले आया जाए? अरे पक्का है, जिसमें आपको बहुत सारे टॉप एजुकेटर्स मिल जाएं, जैसे कि मैथ्स कोई और पढ़ा रहा हो, रीजनिंग मैथ्स तो मानो मैं पढ़ा रहा हूँ, रीजनिंग कोई टॉप एजुकेटर पढ़ा रहा हो, जीएस कोई टॉप एजुकेटर, चाहे वो वाईफाई स्टडी का कोई टॉप एजुकेटर हो या फिर कोई भी हो, तो पूरा एक कंप्लीट कोर्स सीएचएसएल का ले आएंगे, जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से वहां पे मैथ्स कवर करेंगे, कुछ बचा नहीं रह जाएगा, इस बात को याद रखना। तो चलो देखते हैं क्या होगा क्या नहीं है, वो सब कुछ समझते हैं कैसे हो पाएगा। मैं खाली यही जाना कि कितना बच्चा यहाँ पे है जो इस चीज में शामिल है, ठीक है, तो वो चीज समझते हैं और कैसे कैसे वो चीज करते हैं। चले भाई नेक्स्ट पे आ जाओ, जरा देखते हैं। हाँ सीएचएसएल में हम ही पढ़ाएंगे। सीजल का फॉर्म भर रखा तो सीजल में अभी थोड़ा सा टाइम भी है। नेक्स्ट पे आ जाओ, जरा अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा भाई। अगला कहता है कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो हुआ था ना, कुल मिला के कितने सदस्य शामिल हुए थे, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, जो कांग्रेस का पहला वाला अधिवेशन हुआ था। हाँ तो याद रखिएगा इसमें कुल मिला के जो शामिल हुए थे वो बहत्तर लोग शामिल हुए थे। दूसरे वाले का भी मैंने आपको बता दिया कि दूसरे वाले में भी कितने लोग शामिल हुए थे, वो भी आपको समझ में आ गया। तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन लोग चलते देखते क्या कहता है।
स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? अभी मैंने यही तो करा है। स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के पहले चित्तरंजन दास साहब संभाल लेते, लेकिन स्वतंत्रता के बाद पूछा जाएगा कि कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो सबका सब बच्चा बता देगा कि सर जी स्वतंत्रता के बाद तो पट्टाभी सीतारमैया। और ये क्वेश्चन तो आप सभी से पूछा गया जो कि कब हुआ था? 1948 में हुआ था। और सैंतालीस वाला कहां पर हुआ था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उसकी कमान संभाल रखी थी, जो कि एक स्पेशल अधिवेशन था। पहली बार वंदे मातरम जो है जिस अधिवेशन में गाया गया वो कौन सा वाला अधिवेशन था, ये क्वेश्चन जरा जल्दी से बता दो। हमने कर रखा अभी जब थ्योरी पढ़ रखा था तो पहली बार जो वंदे मातरम गाया गया, ठीक है गाया गया, कौन से वाले अधिवेशन में गाया गया ये बता दो। तो याद रखिएगा रहीमतुल्लाह एम सयानी, इनके टाइम पे ये चीज गाया गया था। तो रहीमतुल्लाह एम सयानी इधर राइट आंसर ऑफ the question. क्या बात सभी को समझ में आ गई? अरे हाँ या ना? चलो नेक्स्ट पे आ जाओ, देखते हैं क्या कहता है भाई। ये बताओ किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की जो प्रस्ताव थी वो उसको रखा गया कि भाई पूर्ण स्वराज होना चाहिए, पूर्ण स्वराज की मांग करी गई, उस प्रस्ताव को वहां पर रखा गया, ऐसा कौन सा अधिवेशन था बताओ भाई। अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, जरा देखते हैं क्या होगा। तो पूर्ण स्वराज का जो मामला था वो लाहौर वाला अधिवेशन था। लाहौर अधिवेशन is the right answer of the question, Lahore यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चले अगले क्वेश्चन पे, पक्का है? चलो अगले क्वेश्चन पे आते जरा देखते हैं। कौन सा ऐसा ब्रिटिश था ना जिसने इंटरनेशनल Indian National Congress की स्थापना करी थी भाई? ऐसा कौन सा ब्रिटिश था जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना करी? अब बताओ कौन सा बच्चा इसको नहीं बता पाएगा? कहोगे अध्यक्षता, सॉरी स्थापना नहीं अध्यक्षता पूछ रहा है, तो किसने अध्यक्षता करी थी? सबने कहेंगे भैया सर जी एक साथ कि भाई जॉर्ज यूले साहब ने करी थी, तो George Yule the right answer of the question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अच्छा कौन से नंबर का अधिवेशन था ये जरा जल्दी से कमेंट कर दो जो जॉर्ज यूले ने संभाली थी, और कहां पर हुआ था ये भी कमेंट कर दो, किस सन में हुआ था ये भी कमेंट कर दो, सारी की सारी चीजें एक साथ बता दो भाई। जॉर्ज यूले ने जो संभाल रखी है कहां पर हुआ था, कौन सा था, अध्यक्षता किसने करी थी, सब के सब कमेंट करके बता दो। तो जॉर्ज यूले साहब चौथा वाला मामला संभाल रहे थे जो कि सन अट्ठारह सौ अट्ठासी में हो रखा था। सबको ये बात आराम से पता है, आराम से कर लोगे बिना किसी परेशानी बिना किसी दिक्कत का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बढ़ते हैं, देखते हैं आप लोग के पास अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई। ये कहता है किस अधिवेशन में कांग्रेस दो भागों में बट गई थी? दो, यानी बोले तो एक नरम और एक गरम। ये बड़ा मतलब उस समय के बड़ा वो कठिन पल था ये, उस समय जब दोनों पल दोनों दल अलग हो गए थे, कहा भाई हम ऐसे काम नहीं कर पाएंगे, ऐसे मामला नहीं चल पाएगा। तो वो नरम और गरम दल का मामला था जो कि आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो ये हुआ था सूरत में जो कि सन उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था, और इसकी जो अध्यक्षता कर रहे थे वो रास बिहारी घोष साहब कर रहे थे। ये भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। ये बताओ कि भारत के स्वतंत्रता से पूर्व कांग्रेस के सर्वाधिक जो आपके आयोजन हुए थे, कांग्रेस अध्यक्ष जो मतलब कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था वो सबसे ज्यादा कहां पर हुआ था? स्वतंत्रता से पूर्व सबसे ज्यादा कहां पर हुआ था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, जरा जल्दी से बता देना भाई क्या होगा। तो सबसे ज्यादा जो हुआ था वो हुआ था कलकत्ता में। ऑलरेडी मैंने आपको इसको करा दिया है और कलकत्ता के बारे में मैंने आपको बता भी दिया कि यहाँ पे बहुत सारा हुआ था। ये अच्छा क्वेश्चन है, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो अगले क्वेश्चन पर जरा आते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई। तो ये बताओ लाला लाजपत राय कांग्रेस के विदेश विदेश जो विशेष अधिवेशन था उसमें अध्यक्ष बने थे, ये हुआ कहाँ था ये बता दो। लाला लाजपत राय वाला जो था वो कहाँ पर हुआ था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया भाई। लाला लाजपत राय वाला जो था वो कहाँ पर हुआ था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया भाई।
तो लाला लाजपत राय वाला जो मामला था वो याद रखिएगा ये कहाँ पर हुआ था, तो ये सभी को याद होना चाहिए, ये हुआ था आपका कलकत्ता में। तो कलकत्ता बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। एकदम अच्छा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन था, महत्वपूर्ण सा क्वेश्चन था, जरूर कर पाओगे। चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। कलकत्ता अधिवेशन 1906 के अध्यक्ष कौन थे? बताओ भाई, ये तो बता ही लोगे क्योंकि इसी समय तो सिर्फ सिर्फ आपको पता दादा भाई नौरोजी साहब ने तीन अध्यक्षता संभाली थी, है ना? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एक तो अट्ठारह सौ, हाँ अट्ठारह सौ आपका तिरानवे वाला और 1906 वाला, और एक और था वो उन्होंने संभाल रखा था शायद पचासी वाला, छियासी वाला था। ठीक, नेक्स्ट पे आ जाओ जरा, देखते क्या होगा। कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष कौन थे? अभी हमने एक बार इस चीज को कवर किया, दोबारा आप सभी के सामने आ गया कि सबसे युवा अध्यक्ष कौन थे भाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो सबसे युवा कौन थे? अबुल कलाम आजाद। तो अभी तो बच्चा मात्र 33 क्वेश्चन हुआ है, और अगर 33 क्वेश्चन हुआ तो कम से कम कुल मिलाकर 3000 लाइक्स तो हो ही जाए। अब आपका काम है कि 3000 लाइक्स कैसे कर पा रहे हो वो आपका काम है। अब जल्दी से भन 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 लाइक ठोकते चले जाओ, फिर आगे स्टार्ट करते हैं इस सेशन को और समझते हैं कि और कौन कौन से क्वेश्चन है जो हमसे पूछे जा रहे हैं और हमें बहुत ज़्यादा जरूरी है उन चीज़ को जानना। बहुत तगड़े से लाइक ठोको, ऐसा लाइक ठोको कि मजा ही आ जाए, तो समझ में आ जाए कि हाँ यार ये बात तो है, ये तगड़ा जो है इस तरीके से तो हुआ। जल्दी से भाई सबके सब लाइक मारो, ये 2000 1000 लाइक में मजा नहीं आएगा भाई, ये बात को याद रखना। 2000 एक लाइक में कोई मजा नहीं आएगा, इस बात को याद रखना। बहुत बढ़िया, चलो अगले क्वेश्चन पे आते देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या होता है भाई आप सभी के सामने। ये क्वेश्चन कहता है कि आपको बताओ स्वतंत्रता के पहले का जो अधिवेशन हुआ था वो कहां पर हुआ था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पहले अधिवेशन हुआ था सबको पता आएगा, तो कहां पर हुआ था? मेरठ में हुआ था। और आपको मेरठ वाले अधिवेशन के बारे में मैंने ऑलरेडी बता भी दिया है भैया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लोग आते हैं, बताओ जवाहरलाल नेहरू साहब ने एक अधिवेशन में कहा था कि मैं समाजवादी हूं। कौन से वाले अधिवेशन में कहा था भाई? जवाहरलाल नेहरू साहब ने कहा कि मैं समाजवादी हूं। कौन से वाले अधिवेशन में कहा, जरा जल्दी से बता दीजिए। बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो जिस अधिवेशन में कहा था वो याद रखिएगा, वो हो जाएगा आपका लखनऊ वाला, जो कि 1936 में हो चुका है। ये बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अरे क्लियर है बात कि नहीं क्लियर है? नेक्स्ट पे आ जाओ। कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष किस देश की निवासी थी? सिर्फ पहली महिला की बात कर रहा है तो एनी बेसेंट हो गई ना, लेकिन कौन से देश की थी मुझे ये बता दो, बाकी सब तो दूर की बात है। एनी बेसेंट थी, चलो बिल्कुल बात सही है, लेकिन कौन से देश की थी ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। तो एनी बेसेंट जो थी वो कौन से देश की थी? तो Ireland is the right answer of the question, जो बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है, ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे इसका इंग्लैंड बताते हैं, तो दादा इंग्लैंड गलत आंसर हो जाएगा। क्या जनता की बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई? सबके सब जल्दी से ढाई हजार बच्चे कंप्लीट होने वाले हैं और एक जबरदस्त क्लैपिंग होनी चाहिए पूरे तरीके से, पूरे जोश में सब के सब बच्चे जल्दी से जुड़ जाइए। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप उन लोग पहुंचते हैं, देखते हैं क्या कहता है। यार गांधी जी ने कौन सा वाला मामला संभाल रखा था भाई इन सभी ऑप्शन में से, जिसकी अध्यक्षता खुद गांधी जी ने कर रखी थी? कौन सा वाला अधिवेशन था? तो जनता तुरंत बोल उठेगी सर जी वो तो बेलगाम वाला था। और बेलगाम वाला कब हुआ था याद रखिएगा सन उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुआ था, जो कि बड़ा अच्छा, बड़ा शानदार, बड़ा बेहतरीन सभी क्वेश्चन था। I think सभी की जनता को बात बिल्कुल समझ में आ गया। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चला जाए क्या? बताओ भाई, किस सत्र में कांग्रेस के समक्ष राष्ट्रीय शब्द जोड़ा था? यानी कांग्रेस के सामने राष्ट्रीय शब्द जोड़ने वाला जो मामला था वो कौन से वाले अधिवेशन में आया था, ये क्वेश्चन पूछा गया भाई।
तो कांग्रेस के सामने राष्ट्रीय शब्द जोड़ने का जो मामला आया था ना, वो याद रखिएगा सभी लोग, ये आया था आप सभी का नागपुर वाले में। और नागपुर वाला कब हुआ था? सन अट्ठारह सौ इक्यानवे में हुआ था नागपुर वाला, और इसी में ये चीज आई थी और इसी में ये चीज हुआ था भाई। अच्छा क्वेश्चन है, नेक्स्ट पे आ जाओ। ये क्वेश्चन बताओ कि किस, कौन जो ऐसा ना जिसने तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे भाई। अभी हमने सेशन में अलग से इनको करा भी है, तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन है भाई इन सभी ऑप्शन में से? बहुत ताकतवर, बहुत बेहतरीन और बहुत जिंदाबाद। तो कौन है भैया जिनको तीन बार चुना गया? सबको याद रखना, Dada Bhai Naoroji the right answer of question. Dada Bhai Naoroji बिल्कुल सही आंसर हो जाएंगे। अरे क्लियर है कि नहीं क्लियर है? Grand old man of India कौन है? दादा भाई नौरोजी। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बढ़ते हैं भाई। कहता है ये बता दो पहला सत्र कहां पर हुआ था, सन भी बता देना और अध्यक्षता किसने करी ये भी बता देना। आज सब का सब बता दो चाहे कुछ भी पूछा जाए। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन आपसे पूछा गया कि जो पहला सत्र था, पहला अधिवेशन था, वो बॉम्बे में हुआ था। अच्छा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये होने वाला था उस समय एक्चुअली में पुणे में, बट पुणे में अकाल आ गया था और इसकी वजह से ये क्या हो गया, बॉम्बे में शिफ्ट हो गया था। दोनों बात सबको समझ में आ गई। ठीक, अब तीसरी बात पे आते हैं कि अट्ठारह सौ पचासी में हुआ था पहला वाला, इसकी अध्यक्षता किसने करी थी, ये भी क्वेश्चन आ सकता है जनता से। तो याद रखना इसकी अध्यक्षता करी थी डब्ल्यू सी बनर्जी साहब। तो डब्ल्यू सी बनर्जी बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, जरा देखते हैं क्या कहता है भाई। कहता है ये बता दो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित हुआ था, जरा जल्दी से बता दीजिए। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित हुआ, जो कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत शानदार सा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा सा क्वेश्चन बेहतरीन सा। तो उन्नीस सौ सैंतालीस और याद रखिएगा जुलाई में। नेक्स्ट पे आ जाओ भाई। सुरक्षा वाल्व होना कौन चाहता था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ना एक सुरक्षा वाल्व हो जाए। सुरक्षा वाल्व होने का मतलब ये है कि भाई ये पूरी तरीके से एकदम सही से रहे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, लोगों के लिए एक सुरक्षा वाल्व का काम करने लग जाए, लोग इस पर भरोसा करते रह जाए। तो ये सोचा था ए ओ ह्यूम साहब ने और इन्होंने ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना करी थी। क्या जनता को यह भी बात समझ में आ रही है? तो ये बताओ अट्ठारह सौ पचासी और उन्नीस सौ दो दोनों के अध्यक्ष एक आदमी बना था, कौन सा आदमी था जिन्होंने अट्ठारह सौ पचासी और उन्नीस सौ दो के बारे में पता चला और वो संभाला था? जरा जल्दी से बता दो भाई। तो कौन संभाल रखे थे? तो आपको पता है M N Banerjee the right answer of question यहाँ पे बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपका अट्ठारह सौ पंचानवे वाला और उन्नीस सौ दो वाला बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अरे पक्का है, क्या कोई परेशानी है, क्या कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है। तो नेक्स्ट पे आ जाओ जरा, कोई दिक्कत नहीं फिर तो। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला आधिकारिक इतिहास किसके द्वारा लिखा गया था? पहला आधिकारिक इतिहास भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का किसके द्वारा लिखा गया था? One of the best question of the day, बेहतरीन क्वेश्चन आप सभी के सामने। तो ये लिखा था पट्टाभी सीतारमैया। और आपको ये बात पता भी है कि स्वतंत्रता के बाद जो पहला अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता भी किसने करी थी? पट्टाभी सीतारमैया ने करी थी, जो कि सन उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हो रखा था। और इसी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आधिकारिक इतिहास भी लिखा गया था। क्या अभी ये सारी की सारी बातें सबको समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं? क्या क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? आसान लग रहा है सारे के सारे क्वेश्चन, इजी तरीके से सॉल्व हो पा रहे हैं सारे के सारे क्वेश्चन। तो भैया नेक्स्ट पे बढ़ जाओ फिर।
या सूरत सत्र का जो अधिवेशन हुआ था ना, जो 1907 में हुआ था, जिसमें नरम और गरम वाला मामला अलगा लगा गया था, तो जरा ये बता दो कि ये कौन सा वाला इस किसने संभाला था ये सारा का सारा मामला। तो ये उस समय अध्यक्ष थे रास बिहारी बोस साहब, वो बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएंगे। उन्हीं के टाइम पे नरम और गरम दल जो है वो आपके याद रखिएगा अलग हुए थे। महात्मा गांधी की अध्यक्षता वाली जो है भारतीय राष्ट्रीय जो उसका था, उसका एकमात्र सत्र कौन सा जो इसमें महात्मा गांधी ने अध्यक्षता करी थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, वो सत्र कौन सा था? जल्दी से बताओ भाई कौन सा होगा। तो याद रखिएगा बेलगाम वाला था, और बेलगाम वाला सन 1924 ईस्वी में हुआ था। बहुत बढ़िया।